Hello friend, welcome to FRIENDSPREPARATION YouTube channel. इस चैनल पर मैं कृष्णा आपके लिए लेके आता हूं एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं क्लास थर्ड का मैथ्स का PT 1 का Question Paper. अगर आप केंद्रीय विद्यालय के स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। इस वीडियो में मैं कंप्लीट डिस्कस करूंगा आपको कि किस तरह से आप पीरियोडिक टेस्ट 1 की PREPARATION कर सकते हैं और किस टाइप का आपका Question Paper आने वाला है। तो ये जो आपका Question Paper होने वाला है ये टोटल 40 मार्क्स का होने वाला है, जिसे 4 पार्ट में डिवाइड किया जाएगा। नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन जो होंगे आपके वो 10 मार्क्स के होंगे, अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चन आपके 10 मार्क्स के होंगे, ability to compute based question आपके 10 मार्क्स के होंगे और फाइनली लास्ट में आपका होगा problem solving ability based question 10 marks का। तो कंप्लीट आपका ये 40 मार्क्स का Question Paper होने वाला है। अब एक एक करके सारे क्वेश्चन डिटेल में समझ लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन की, जिसके अंदर आपका ये क्वेश्चन नंबर 1 जो है ये 6 मार्क्स का आपका होने वाला है, जिसके अंदर 1 1 मार्क्स के आपके 6 क्वेश्चन होंगे और टोटल ये 6 मार्क्स का क्वेश्चन हो गया। और इस क्वेश्चन की अगर डिटेल में बात करें तो जैसे यहाँ पे मेंशन किया गया फिल इन द ब्लैंक, यानी कि यहाँ पे आपको ब्लैंक गिवन है और आपको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग उसका आंसर करना है। जैसे इसका ए पार्ट देखो, फर्स्ट पार्ट, इसमें बोला जा रहा है the place value of 7 in 786। 786 के अंदर आपको 7 का प्लेस वैल्यू आपको बताना है। तो 7 का प्लेस वैल्यू आप इस ब्लैंक के अंदर लिख देंगे तो आपको 1 मार्क्स दे दिया जाएगा। उसी के बाद जो सेकंड है इसमें बोला जा रहा है द प्लेस वैल्यू ऑफ 4, यानी जैसे क्वेश्चन नंबर 1 है सिमिलरली क्वेश्चन नंबर सेकंड यानी कि इसका जो बी पार्ट और ए पार्ट है ऑलमोस्ट सेम है। यहाँ आपको जो 4 का जो प्लेस वैल्यू है ये आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। प्लेस वैल्यू सिस्टम आपने बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है, ठीक है, इंडियन प्लेस वैल्यू सिस्टम भी और इंटरनेशनल प्लेस वैल्यू सिस्टम भी। यहाँ आपको इंडियन प्लेस वैल्यू सिस्टम के अकॉर्डिंग आंसर कर देना है। उसके बाद सी पार्ट में आपसे बोला जा रहा है कि ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ 3 डिजिट, यानी कि 3 डिजिट का सबसे लार्जेस्ट यानी सबसे ग्रेटेस्ट नंबर कौन सा होता है ये आपको मेंशन करना है। अब आप जानते हैं जो 9 है वो की अगर वैल्यू अगर बात करें डिजिट की फॉर्म में तो सबसे लार्जेस्ट वैल्यू इसी की होती है, और 3 डिजिट का बोला गया है तो ट्रिप, ट्रिपल थ्री लिखेंगे तो आपका सॉरी ट्रिपल नाइन लिखेंगे तो आपका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद यहाँ आपसे बोला जा रहा है कि स्मॉलेस्ट नंबर आपको बताना है और वो भी 4 डिजिट का। अब देखो 4 डिजिट का अगर मुझे नंबर लिखना है तो मैं 0 0 0 0 4 टाइम्स करूंगा तो ये नंबर तो बन जाएगा, बट 0 के अगर हम सारे 0 ही लिख देंगे तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, 0 हो जाएगी। तो मैं क्या करता हूँ इसके बाद एक नंबर यानी एक डिजिट और लगा लेता हूँ, तो ये आपका सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है 4 डिजिट का, ठीक है। तो ये आपको मेंशन कर देना है। अब यहाँ पे नेक्स्ट जो है ई और एफ में देखो तो आपको ई पार्ट में बोला जा रहा है कि आपको 99 का सक्सेसर फाइंड आउट करना है। सक्सेसर मीन्स होता है कि जो उसके बाद नेक्स्ट नंबर आएगा, तो 99 में अगर आप 1 प्लस करोगे तो आपको इसका सक्सेसर मिल जाएगा, यानी 100 आपका आंसर हो जाएगा।
प्रीडिसेसर का मतलब होता है कि जो भी नंबर आपको गिवन है उसका प्रीवियस नंबर, यानी जैसे ये 1000 है, 1000 में आपको 1 माइनस करना है, तो आपका जो रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा, 999 आपका आंसर हो जाएगा। इस तरह से आपको ये कंप्लीट कर लेना है। तो ये जो 6 पार्ट्स हैं, अगर आप सारे क्वेश्चन बिल्कुल अच्छे से अटेम्प्ट करोगे, सबके आंसर करेक्ट लिखोगे, तो आपको 6 मार्क्स दे दिए जाएंगे। इसके बाद है आपके सामने ये सेकंड क्वेश्चन, जिसमें आपको बोला जा रहा है write the number name according to number system. अब नंबर सिस्टम के अकॉर्डिंग आपको नंबर नेम लिख देना है, चाहे ए से पार्ट की बात करें, बी पार्ट की बात करें, सी पार्ट की बात करें या डी पार्ट की। जैसे ए की बात करें, यहाँ आपके पास नंबर है 687, तो आप सिंपली नंबर नेम जो लिखते हैं वो आपको मेंशन कर देना है कि 600, ठीक है, जिस तरह से आप नंबर नेम लिखते हो उसी तरह से यहाँ मेंशन कर देना है 680 87, ठीक है। तो जिस तरह से मैंने ये फर्स्ट पार्ट किया उसी तरह से बाकी जो रिमेनिंग है ये आपको कंप्लीट कर लेना है। हर एक के आपको वन वन मार्क्स दिए जाएंगे। अब देखो यहाँ पे 4 पार्ट बने हुए हैं, हर एक के 1 मार्क्स हैं, तो ये जो क्वेश्चन है आपका ये 4 मार्क्स का हो जाएगा। तो इस तरह से नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन के जो 10 मार्क्स मैंने आपको बताए थे, तो 6 मार्क्स का ये है और 4 मार्क्स का ये, कंप्लीट 10 मार्क्स का आपका हो गया। इसके बाद नेक्स्ट है आपका जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है, ये आता है आपका अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चन का, ठीक है, जहां आपको ये डायग्राम्स वगैरह दे रखे हैं और क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि write the name of following shape, यानी ये जो क्लोज शेप आपको गिवन है सबको आइडेंटिफाई करना है, आइडेंटिफाई करके इनका नेम मेंशन करना है। जैसे फर्स्ट देखो ये क्या है, ट्राइंगल है, तो आप ये सिंपली ड्राइंग करके भी लिख सकते हो और उसके बाद यहाँ पे क्या करोगे, ट्राइंगल आप लिख दोगे और आपका आंसर ये कंप्लीट हो जाएगा। अब ये क्या है आपके पास, रेक्टेंगल है, तो आप यहाँ मेंशन कर दोगे रेक्टेंगल, ठीक है। उसके बाद ये क्या है, सर्कल है, ये क्या है, सिलेंडर है। उसके बाद अगेन ट्राइंगल आ रहा है, ट्राइंगल लिख दोगे, ठीक है। अब देखो सर्कल में और इलिप्स में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। सर्कल जो होता है पूरा कंप्लीट होता है, इलिप्स थोड़ा इस टाइप का होता है, तो ये आप इलिप्स इसे बोल सकते हो। तो जितने भी आपको ये शेप गिवन है सबके नाम लिखने हैं, तो करेक्ट आंसर लिखोगे तो आपको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो आई होप आपको अच्छे से क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। इसके बाद नेक्स्ट है, यानी कि ये क्वेश्चन नंबर थर्ड के बाद अब ये जो फोर्थ क्वेश्चन है इसे भी एक बार हम लोग पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं। क्वेश्चन में बोला जा रहा है पुट लेस देन और ग्रेटर देन और equal to in the blank. ये जो बॉक्स आपको गिवन है, ठीक है, इस बॉक्स, इस ब्लैंक के अंदर आपको लेस देन का साइन, ग्रेटर देन का साइन या फिर इक्वल टू का साइन फिल करना है इसके अंदर। जैसे आप इन दोनों नंबर को कंपैरिजन करोगे तो आपको दिखेगा कि 110 जो है वो ग्रेटर है, तो साइन आप इस टाइप का लगा लोगे। अब यहाँ आपको 423 ग्रेटर दिख रहा है, ऐसा साइन लगा लोगे। और सी पार्ट में आपको 675 ग्रेटर दिख रहा है, ऐसा लगा लोगे। अब उसके बाद नेक्स्ट जो है आपके पास, इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास क्या आएगा, 200 आ जाएगा। इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास 120 आ जाएगा। तो यानी कि आप ये कहोगे कि सर 200 ग्रेटर है, तो ये साइन लगा लोगे।
आई होप आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि इस क्वेश्चन में हमें सिंपली क्या करना है कि नंबर को कंपैरिजन करना है और कंपैरिजन करने के बाद जो भी करेक्ट आंसर है उसे फिल कर देना है। तो ये जो आपका अंडरस्टैंडिंग बेस्ड जो है ये क्वेश्चन आपका सिक्स मार्क्स का है, यानी कि हर एक करेक्ट करेक्ट आंसर देने के आपको वन वन मार्क्स मिलने वाले। सिक्स डायग्राम है यानी सिक्स मार्क्स हो गया। उसके बाद यहाँ पे जो आप साइन पुट करेंगे करेक्ट, ये आपका फोर मार्क्स का हो जाएगा। तो कंप्लीट पोर्शन जो है आपका ये फोर मार्क्स का और ये सिक्स मार्क्स का, टेन मार्क्स का ये पूरा पोर्शन अंडरस्टैंडिंग बेस्ड हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है आपका C part, ability to compute. ठीक है, इसके अंदर ये क्वेश्चन नंबर फाइव है जिसमें आपको बोला जा रहा है डिवाइड these numbers. अब ये जो है आपके पास आपको ट्वेंटी फाइव को फाइव से डिवाइड करना है और यहाँ पे फोर्टी नाइन को आपको सेवन से डिवाइड करना है। तो सिंपली आप जो डिवीजन के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं वो यहाँ करके दिखा देना है। क्या आप बोल सकते हो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ये सॉल्व हो गया और आपके पास जो आंसर आ गया वो आ गया आपके पास फाइव, तो यहाँ लिख लोगे। इसी तरह सेवन के टेबल से फोर्टी नाइन को डिवाइड करोगे तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन हो जाता है। तो बस इतना सही करना है, बहुत ईजी सा ही क्वेश्चन है और आपके पास जो आंसर है ये आ गया आपके पास सेवन आ गया। इस तरह से कुछ और भी क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने के लिए दिए जा सकते हैं, तो आपको अच्छे से प्रैक्टिस कर लेनी है। ठीक है, अच्छा इतना करने के बाद नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स है, जिसके अंदर आपको ये ए बी सी डी ये कुछ पार्ट्स में आपको क्वेश्चन गिवन है। अच्छा, अब बात करें अगर हम ए पार्ट की, जैसे क्वेश्चन में भी बोला गया है कि क्लास जंपिंग, यानी कि यहाँ पे आपको एक पैटर्न गिवन है और आपको जो नेक्स्ट ब्लैंक गिवन है नेक्स्ट क्या आएगा आपको फिल करना है। और यहाँ आपको इंस्ट्रक्शन भी गिवन है, जैसे बोला जा रहा है जंप टू स्टेप फॉरवर्ड, कि आपको टू स्टेप आगे बढ़ना है। वन हंड्रेड फोर के बाद टू स्टेप आगे जाएंगे वन हंड्रेड सिक्स आएगा, फिर टू स्टेप आगे क्या होगा वन हंड्रेड एट आएगा, टू स्टेप और आगे जाओगे वन हंड्रेड टेन हो जाएगा, फिर वन हंड्रेड ट्वेल्व हो जाएगा और उसके बाद वन हंड्रेड फोर्टीन। यानी कि अगर ध्यान से देखो तो यहाँ पे क्या हो रहा है प्लस टू हो गया, यहाँ पे, यहाँ पे भी क्या हुआ प्लस टू हो गया यहाँ पे, और यहाँ पे भी क्या हो गया प्लस टू हो गया। इस तरह से हमने आंसर कैलकुलेट कर लिया। फॉरवर्ड का मतलब होता है आगे की तरफ जाना, यानी इसमें प्लस होगा। और बैकवर्ड का मतलब होता है माइनस होना, पीछे की तरफ जाना। अब यहाँ आपसे बोला जा रहा है कि जंप टू स्टेप बैकवर्ड, पीछे की तरफ जाना है। टू सिक्सटी टू में टू माइनस किया टू सिक्सटी आ गया, टू सिक्सटी में टू माइनस करोगे टू फिफ्टी एट, अब यहां भी माइनस करोगे तो टू फिफ्टी सिक्स, अब यहां भी माइनस करोगे टू फिफ्टी फोर, और उसके बाद नेक्स्ट क्या आ गया टू फिफ्टी टू हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से आपको ये कंप्लीट कर लेना है। तो सी में देखो टेन स्टेप बोला गया है, फॉरवर्ड बोला गया है, इट मीन्स यहाँ क्या करोगे प्लस करोगे, कितना प्लस करके टेन प्लस करके अपने आंसर निकाल सकते हो। और बैकवर्ड का मतलब क्या होता है माइनस करना है आपको, कितना माइनस करना है टेन स्टेप बोला गया है तो टेन माइनस करोगे, यहाँ टेन प्लस करना है हर एक स्टेप में, या हर एक स्टेप में टेन माइनस करना है, और ये जो ब्लैंक है आपको इसे कंप्लीट कर लोगे। तो आई होप आपको ये जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है अच्छे से क्लियर हो गया होगा इसमें करना कैसे है।
फॉरवर्ड मीन्स होता है प्लस करना, आगे की तरफ जाना, बैकवर्ड मीन्स क्या होता है, पीछे की तरफ जाना, माइनस करके करोगे। ठीक है, अच्छे से क्लियर हो गया होगा। फिर वीडियो को लाइक करके बताना भी अगर आपको अच्छे से क्लियर हो जाता है। अगर कोई डाउट रहता है तो नीचे कमेंट में लिख के भी आप मुझसे पूछ भी सकते हो। अच्छा, इसके बाद नेक्स्ट है आपका ये क्वेश्चन नंबर सेवन है, जिसमें आपको बोला जा रहा है कंटिन्यू द पैटर्न। ये जो पैटर्न आपको गिवन है, जैसे यहाँ देख रहे हो ये पैटर्न में कुछ नंबर्स आपको गिवन है और फिर ब्लैंक गिवन है, और बी पार्ट में भी आपके पास कुछ नंबर्स गिवन है और उसके बाद ब्लैंक गिवन है। इस पैटर्न को आपको कंप्लीट करना है। देखो 550 है, उसके बाद क्या है 560 है, फिर 70 है, तो आप कहोगे सर नेक्स्ट हो जाएगा 580 हो जाएगा, फिर नेक्स्ट क्या होगा 590 हो जाएगा, उसके बाद नेक्स्ट क्या हो जाएगा 600 होगा। कैसे कैलकुलेट किया हमने, हमने क्या किया 10 ऐड करते गए, हमारे पास आता चला गया, यानी 10 मैंने क्या किया प्लस करता गया और आंसर आता गया। तो यानी कि ये फॉरवर्ड काउंटिंग हो रही है और कितने स्टेप फॉरवर्ड हो रहा है, 10 स्टेप फॉरवर्ड हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे इस तरह से कंप्लीट कर सकते हो। सिमिलरली नीचे वाले में देखोगे यहाँ भी ये हो रहा है, 910 है, 920 है, 930 है, 940 है, तो भाई नेक्स्ट क्या आएगा 950 आ जाएगा। अच्छा, ये जो दो ब्लैंक है इसका आंसर नीचे आप कमेंट में लिख के बताओ कि इसका आंसर क्या आएगा। ठीक है, देखूं मैं भी कि आपको कितना अच्छे से समझ में आ रहा है, तो जल्दी से कमेंट करो इसका आंसर, ठीक है, अपने नेम के साथ। जब आप अपना नाम मेंशन करोगे तो मैं आपको आइडेंटिफाई कर पाऊंगा कि भैया आपने ये सही आंसर दिया या नहीं दिया। ठीक है, तो जरूर मुझे कमेंट करके बताओ फटाफट। तो ये जो क्वेश्चन है आपका, ये आपका टू मार्क्स का हो जाएगा। वन मार्क्स का आपका ये फर्स्ट पार्ट और वन मार्क्स का आपका सेकेंड पार्ट। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन जो है आपका ये टू मार्क्स का हो जाएगा। अच्छा, अगर बात करें भाई ये क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें तो यहाँ देखो फोर पार्ट्स थे, हर एक पार्ट आपके वन मार्क्स के, यानी आप ये कह सकते हो वन मल्टीप्लाई बाई फोर, यानी फोर मार्क्स का ये क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया। ठीक है, अच्छा उसके बाद ये जो क्वेश्चन नंबर फाइव था आपका, यहाँ टू पार्ट्स थे और दोनों पार्ट टू टू मार्क्स के थे, जो कि आपका ये फोर मार्क्स का कंप्लीट हो जाएगा। तो फोर प्लस फोर, ये वाला फोर और उसके बाद टू, यानी कि टेन मार्क्स का ये पूरा पोर्शन आपका होने वाला है। Four plus four plus two, ten marks का आपका ये हो गया भाई। क्लियर, आपको समझ में आ गया होगा कि एबिलिटी टू कंप्यूट जो है हमारा टेन मार्क्स का आने वाला है। इसके बाद नेक्स्ट है आपका प्रॉब्लम सॉल्विंग, और ये वाला जो पोर्शन है ये भी आपका टेन मार्क्स का होगा। किस तरह से, एक बार मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे आप क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं, इसमें आपको बोला जा रहा है कि पजल गिवन है, who am I, match the number. अब यहाँ आपको पजल में क्या है, स्टेटमेंट्स गिवन है और उसके अकॉर्डिंग आपके पास यहाँ सर्कल के अंदर जिस तरह से आपको क्या कर रखा है, सर्कल नहीं एग्जैक्टली है, ये इलिप्स कह सकते हो। तो जहां पे आपको यहाँ पे आइडेंटिफाई करना है कि आपका करेक्ट आंसर क्या होगा। जैसे ए पार्ट में बोला जा रहा है कि I have nine in my name and I am am very close to ninety, कि नाइन मेरे नेम के अंदर है, अब नाइन्टी के क्लोज हूँ, यानी कि एट्टी नाइन की अगर बात करें तो ये आपका आंसर हो जाएगा। नाइन्टी के क्लोज में भी है और इसमें नाइन भी आ रहा है। इसी तरह नेक्स्ट बोला जा रहा है I am century plus half century. Century means hundred होता है, हाफ सेंचुरी का मतलब क्या होता है कि 50, दोनों को प्लस करोगे 150 हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट बोला जाए I am equal to ten notes of ten, कि 10 नोट्स किसके, 10 वाले, तो यानी कि आप ये कहोगे सर ये 100 हो गया, तो 100 वाला क्या है, ये रहा भाई। और फाइनली लास्ट में बोला जा रहा है I am exactly exactly in between seven seventy seven and ninety seven, इन दोनों के एकदम बिल्कुल बीच में आता हूँ, तो ये कौन सा नंबर हो जाएगा आपका 87 होगा। तो ये जो मैचिंग वाला जो क्वेश्चन है आपका ये 4 मार्क्स का है, जितने करेक्ट मैचिंग करोगे वन वन मार्क्स के आपके मैचिंग हो गए, तो चारों अगर करेक्ट कर दोगे तो आपको 4 मार्क्स यानी 4 मार्क्स आपको मिल जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 9, जिसमें आपको बोला जा रहा है write the smallest and greatest number using the digit 0 2 3 4। आपको स्मॉलेस्ट यानी सबसे छोटा नंबर आपको लिखना है और इसके अलावा आपको सबसे बड़ा नंबर लिखना है इन चारों डिजिट को यूज करके। तो सबसे पहले मैं ग्रेटर लिखवा देता हूं भाई, ठीक है, नीचे वाला यानी कि बड़ा। तो 4 जो है आपका सबसे लार्जेस्ट है, 4 पहले आ जाएगा, फिर 3 आ जाएगा, फिर 2 आ जाएगा, फिर 0 आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब उसके बाद नेक्स्ट है आपके पास स्मॉलेस्ट। देखो स्मॉलेस्ट में तो होता तो 0 पहले होना चाहिए, बट अगर आप 0 लिखोगे आगे यानी 0 2 3 4 लिखोगे तो 0 तो ऑटोमेटिक कट हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा 3 डिजिट नंबर बन जाएगा। तो आपको ये ध्यान रखना है 0 आगे स्मॉलेस्ट नंबर में आगे नहीं लिखना है। तो 2 हम आगे कर लेते हैं, 0 उसके बाद प्लेस कर लेते हैं, फिर उसके बाद 3 4 लिख लेते हैं। तो स्मॉलेस्ट नंबर आपका 2034 हो गया, ग्रेटर नंबर आपका हो गया 4320 हो गया। ये जो क्वेश्चन है आपका ये भी आपका आ, कह सकता हूँ कि ये आपका 4 मार्क्स का आपका हो जाएगा, ठीक है, ये 2 2 मार्क्स की आप इस तरह से कह सकते हो, ठीक है। तो 2 2 मार्क्स का ये क्वेश्चन हो गया, 2 मार्क्स का स्मॉलेस्ट लिखना है, 2 मार्क्स का ग्रेटर लिखना है, 4 मार्क्स का हो जाएगा। उसके बाद 2 मार्क्स का क्वेश्चन एक और है जिसमें आपको बोला जा रहा है कि find the difference of place value of place value of 2 4 in in 2345। यहाँ पे 2 का और 4 का जो प्लेस वैल्यू आएगा, इन दोनों की प्लेस वैल्यू के बीच में क्या डिफरेंस है ये आपको कैलकुलेट करना है। तो पहले तो आप 2 का प्लेस वैल्यू कैलकुलेट कर लोगे क्या है, उसके बाद 4 का, दोनों को माइनस करके आप इसका आंसर निकाल सकते हो, जो कि आपका ये क्वेश्चन 10 मार्क्स का हो जाएगा। तो इस टाइप का आपका ये PT 1 यानी पीरियोडिक टेस्ट 1 का Question Paper आने वाला है। उम्मीद करता हूं आपको सारे क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। तो कमेंट करके मुझे बताओ कि भी आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, जैसा भी है आप फीडबैक जरूर दो। कोई डाउट है तो आप नीचे लिख के मुझे बताओ, और हाँ वीडियो को लाइक करो भाई, जिससे मुझे पता लगे कि वीडियो आपको पसंद आ रही है, तो आपके लिए मैं ऐसी और वीडियो लेके आऊँ, ठीक है। तो मुझे इंस्टाग्राम पे और फॉलो कर लो ताकि हर लेटेस्ट वीडियो के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिलते रहे, और अगर आपको कोई डाउट है तो वो भी आप मुझे मैसेज करके वहाँ पे पूछ भी सकते हो। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन और प्रेस करो ताकि हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप रिसीव कर सको, ठीक है। तो चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
आज की इस वीडियो में इतना ही है। PT 1 के सारे सब चैप्टर की जो वीडियो की लिंक है मैंने कमेंट में नीचे दे रखा है और डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जहां क्लिक करके वो सारी वीडियो देख करके आप अपना Syllabus कंप्लीट कर सकते हो, रिवीजन अच्छे से कर सकते हो। तो all the best for your exam, bye bye.